क्या देख रहे हो बेटी? तुम्हारे मालिक को देख रही हैं और उनकी आदते हैं उनकी आदतें बुरी सहीं मगर वो दिल के बुरे नहीं है नहीं होगी लेकिन मैं तो अपना सोच रही है मैं यहां कितने दिनोगरी कर सकूँगी नहीं ऐसा मत सोची बीठी तुम्हारे आने से तो मुझे उमीद हो गई है एक आवरत मर्त को बिगार सकती है तो दूसरी सुधार भी सकती है क्या? यार इतनी बड़ी टोली क्यो आई? बोलो बोलो बात क्या है बड़े सरकार से बोलो बात तो कुई नहीं बरसों से आपकी जमीन पे काम और आपके पांग की गुलामी करते है है? महिंगाई के जमाने में जिस तरह जीजू के दाम बड़े है मजूरों की मजूरी भी बड़ी है हाँ हाँ कहिना क्या चालते हो आपके पासवाली जीमिदारी में जो हल से लाता है उसको तीन रुपय मिलते है जो सड़क कुटता है उसको चार जो कारखाने में काम करता है उसको पांच मगर हम आज तक दो ही रुपय में काम कर रहे है तो तुम लोग हमें धंकाने आये हो तुम भी चले जाओ वे कारखाने में हम कैसे जा सकते हैं मालिक, हमारे खून में आपका नमक रचा हुआ है, हम तो सिर्फ आपसे अरज करने आये हैं, आप तया कीजिए और हमारी मुझरी बढ़ा दीजिए अब तुम लोग जा, बड़े सदकार तुमारी मांग पर विचार करेंगे नहीं, एक पाई नहीं बनाएंगे हम, जमीन हमारी है, कुवे हमारे है, हन हमारे है, बैल हमारे है, तुम लोगों का क्या है इसमें, जगासा हाथ ही चलाते हो ना, सत कहां आपने, हम जगासा हाथ ही चलाते हैं, ये छाले हमने सोख से उगाये हैं, जैसे आप बगीचों में फ तुम्हारा अपना फैसला फैसला तुम मालिक आपने खुदी लिख दिया है यहा हम इतने पैसे में काम नहीं करेंगे बेसे कमी भूका मनना पड़े अपने घर में कल तुहारे घर कहा होंगे कल तुहारे खुदा ऐखुदी अमिरों सब्सक्राइब है करें कर दो तुम्हारे मालिक से देते हुआ उसे में अभी मालिक कहते हैं उसे कातील कहों कातील वह शाज़ा वुछारा भू पर समें को अंदर आने तो ठीक है, तुम सब लोग इनी थेरो, मैं अकेला अंदर जाकर तुम सब की चीखों से इस महल की तीवा लेना सेकता हूँ एक बार फिर से कहना के हम मालिक नहीं, कातिल है, ये एक बार तो क्या हजार बार कहूंगा, कातिल, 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 कितने बहुतर थे और बेटा कितना काय, जो रात के अंधेरे में गरीबों के गरदा सकता है। हम अभी तुम्हे दिखाते हैं, हम दिन के उजाले में क्या कर सकते हैं। हुँ, लेजा वेशिवर, फैंक तो बाहर। सरकार, जो बाहर खड़े हैं, उनका क्या होगा? उनके उपर हमारे बूखे कुत्ते दोरा दो। हुआ हु, हुआ, हुआ उनकार! हाय, यह जब क्या हो आग? पहले भूखे इंसनों पर कुद्धे दोराएंब उन तब बंदू के साने हारी! तुम्हें ने इंसान कहते हो सिर्फ इसलिए कि इनकी दो तांगे ने चार नहीं लेकिन इनका कसूर क्या यही ना कि इनोंने दो रुपए के बजाए तीन रुपए मांगे अपने खून और पसीने की कीमत करण आप समझते क्यों नहीं हैं आपका हर एक कुत्ता रोज दस रुपए का मास खाता है तो क्या यह आपके कुत्तों से गह गुजरे हैं तुम जानते नहीं हो करण जो आज अपने खून और पसीने की कीमत मांग रहे हैं वो कल तुम्हारा और हमारा खून मांगेंगे अंदर जा शरापी और चुप रहा जाए यह हमारे सवाल का जवाब नहीं है भाईया यह सिर रोटी तु मांग रहे हैं रोटी जुन्हों ने अपने हाथों से पैकी है कल को अगर इन किसानों ने हल पहेंग दिये तो हम जमीनदारों का क्या होगा जमीदारों का जो होगा वो बाब में देखा जाएगा पहले तुम्हारा और हमारा फैसला होगा हम समझे नहीं आग का मतला हो जाओ उस से जाकर इसका मतलब समझो जो आज कल तुम्हे नए नए पाश पड़ा रही है अमीर और वरीब के दरमियान एक लकीर होती है दुश्मनी की लकीर तुम आज अपने भाई को छोड़कर लकीर के उस पार दुश्मनों के साथ आख़ए होगे बहुत अच्छे बहुत अच्छे बीमारी तो आपने बता दिया और इलाज भी बता दिये ना जो हमेशा होता है